हेलो दोस्तों, नायका के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे, बिजनेस को समझने की कोशिश करेंगे। दोस्तों इस वीडियो में मुझे उम्मीद है आपको हर बार की तरह वैल्यू जरूर मिलेगी। देखिए, अगर आप जीएमवी की बात करें, जीएमवी का मतलब होता है ग्रॉस मर्चेंडाइज वैल्यू, और ये जो नंबर है या ये जो टर्म है बार-बार आता रहेगा जैसे जैसे वीडियो आगे बढ़ता रहेगा, तो मैं आपको इसका मतलब समझाऊँगा और एग्जांपल्स भी आपको बताता रहूँगा। तो देखिए, 63% ईयर ऑन ईयर ग्रो हुआ है, 10% सीक्वेंशियली मतलब क्वार्टर ऑन क्वार्टर ग्रो हुआ है, तो ये बढ़ा है। और अभी यहाँ पर ब्यूटी एंड पर्सनल केयर जो है वो 38% ईयर ऑन ईयर रीच हुआ है और फैशन जो है 27%। अब समझते हैं जीएमवी। अब देखिए, ग्रॉस मर्चेंडाइज वैल्यू का मतलब होता है कि आपने समझ लीजिए नायका से, वेबसाइट से समझ लीजिए, एक ऐप से समझ लीजिए एक शैम्पू लिया, दो सौ रुपए का शैम्पू लिया, फिर समझ लीजिए एक फेस वॉश लिया, वो समझ लीजिए वो आपने तीन सौ रुपए का लिया, तो एक एग्जांपल दे रहा हूं। तो टोटल आपने पांच सौ रुपए का खर्चा किया, तो ये जो टोटल जो खर्चा जो है, जो आपने यहाँ पर कोई भी टैक्स और कुछ अभी तक हमने जोड़ा नहीं है, तो जो खर्चे जो भी आपने खरीदा है उसकी वैल्यू कितनी है, पांच सौ रुपए हमारे एग्जाम्पल के हिसाब से। तो यहाँ पर देखिए, जैसे ब्यूटी का जो ब्यूटी और पर्सनल केयर के जो प्रोडक्ट्स हैं, तो 1185 करोड़ के उन्होंने यहाँ पर बिक्री हुए हैं, और जो फैशन के भी जो सामान जो है वो भी यहाँ पर ग्रो हुए हैं, और वो आप देखिए 437 करोड़। तो ब्यूटी का जो बिजनेस है वहां से ज्यादा से ज्यादा बिक्री हो गई, लेकिन फैशन का जो बिजनेस है वो अभी ही शुरू हुआ है। अच्छा, फिर उनकी जो वेबसाइट्स है या जो ऐप है, एवरेज जो यूनिक विजिटर्स जो आ रहे हैं मंथली वो 2.1 करोड़ आ रहे हैं, जो पिछले साल के मुकाबले ये बढ़े हैं। और अगर आप ब्यूटी सेगमेंट में अगर आप देखें और दोनों सेगमेंट में आप देखें तो यहाँ पर एक अच्छा खासा ग्रोथ यहाँ पर हुआ है। अब देखिए, कंसोलिडेटेड जीएमवी अगर आप पूरे फाइनेंशियल ईयर पिछले साल का अगर आप देखेंगे 4046 करोड़ का था, और ये ऐसा फाइनेंशियल ईयर था जहां पर कोविड भी आया हुआ था, तो एक अच्छा खासा ग्रोथ था। लेकिन अब जो है क्वार्टर वन से क्वार्टर टू में यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर कम ग्रोथ देखने को मिला है, और ये चीज बिल्कुल कॉमन है। अब देखिए, ये भी है ब्यूटी का सेगमेंट, ठीक है, ब्यूटी के जो प्रोडक्ट्स हैं उसमें अगर आप देखेंगे, फिर से मैं जीएमवी की तरफ जाता हूं तो एफ वाई ट्वेंटी वन में देखिए हमने देखा था 4000 करोड़ से ऊपर का था, तो 3380 करोड़ का जो बिजनेस है वही मेन उसी बिजनेस से ही आ रहा है। और अभी अगर आप देखेंगे क्वार्टरली अगर आप देखेंगे यहाँ पर ग्रोथ देखेंगे तो एक अच्छा खासा यहाँ पर 38% का ग्रोथ है, 1185 करोड़ का ग्रोथ जो हमने देखा थोड़ी देर पहले। तो एक ग्रोथ अपनी जगह में हो रहा है, लेकिन ग्रोथ में ऊपर भी हो रहा है नीचे भी हो रहा है। जैसे क्वार्टर फोर से अगर आप देखेंगे कंपेयर करेंगे तो फिर एक अच्छा खासा ईयर ऑन ईयर ग्रोथ हुआ था, फिर यहाँ पर नीचे हो रहा है। तो ये एक चीज है जो आपको ध्यान में रखने की एक, एक स्टेबल अभी भी वो नहीं है, और चूंकि ये स्टार्टअप्स है तो उसमें ऐसा ही रहेगा।
फैशन में अगर आप देखेंगे तो जीएमवी 665 करोड़ का एफ वाई ट्वेंटी वन में था और ये भी 256% ग्रो हुआ है। तो यहाँ पर भी एक अच्छा खासा हमको यहाँ पर ग्रोथ देखने को मिला है। और ईयर ऑन ईयर अगर आप देखेंगे तो फैशन का जो बिजनेस है 800 करोड़ का। तो न्यू एज फिनटेक कंपनीज है वहां पर अगर आप देखेंगे तो जो हम देखते हैं ना, जो, जो मैच्योर्ड कंपनीज होती है उसमें एकदम ऐसे ऊपर करके या फिर ग्रोथ होता है या फिर होने की संभावना जाती है, लेकिन यहाँ पर आपको उस हिसाब से कभी बहुत अच्छा ग्रोथ मिलेगा, कभी उनके एक्सपेंसेस ज्यादा होंगे तो ग्रोथ भी नेगेटिव हो जाएंगे, लॉसेस भी आ जाएंगे। तो वो जो रिस्क है वो हमेशा, अ, न्यू एज जो टेक कंपनीज है उसमें रहेगा ही, लेकिन यहाँ पर इन्वेस्टर भी बेट कर रहे हैं फ्यूचर के ऊपर, तो इसको हमको ध्यान में रखना है। ऑपरेशंस देखेंगे, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस 2440 करोड़ का है और अगर आप quarter वन में अगर आप रेवेन्यू देखें तो 817 करोड़ का, quarter टू में 885 करोड़ का, तो ग्रोथ भी आठ, आठ परसेंट का यहाँ पर रेवेन्यू के हिसाब से ग्रोथ भी हुआ है। मार्जिन्स देखेंगे, प्रॉफिट मार्जिन्स 42.7% है, लेकिन फिर बाद में एक्सपेंसेस भी है, मार्केटिंग के भी एक्सपेंसेस हैं। देखिए मार्केटिंग के एक्सपेंसेस अगर आप देखेंगे 6.9% था जो पिछले साल में, लेकिन अभी 13.7% है quarter टू में, तो खर्चा वहां पर कर रही है मार्केटिंग में। फिर एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस जो है वो 10.4% है, फिर फुलफिलमेंट जो एक्सपेंसेस है वो फिर 10.3% है। तो वो एक चीज आपको देखने को मिलेगी और ये सब चीज आपको रिजल्ट्स में भी देखने को मिलेगी। अगर टोटल एबिटा मार्जिन देखें तो ये 3.3%। अब ये जो मार्जिन्स है हो सकता है quarter थ्री में आपको माइनस में भी देखने को मिले या फिर बहुत बड़ा 10-12% भी देखने को मिले, क्योंकि नेचर ऑफ the business ही है और अभी भी ये बिजनेसेस अभी भी इवॉल्व अच्छा खासा हो चुके हैं, अभी भी यहाँ पर ग्रोथ की गुंजाइश है। तो यहाँ पर चूंकि मार्केटिंग के एक्सपेंसेस हैं तो ये सब है, तो अभी भी ये मार्जिन्स जो है, जैसे समझ लीजिए एशियन पेंट्स है, तो आपको मार्जिन्स के बारे में एक पता रहता है कि हाँ एक, एक स्टेबल मार्जिन्स वहां पर आएंगे। या समझ लीजिए कोई भी, कोई भी पुरानी ऑटो कंपनी है तो आपको पता है कि हाँ इतना मार्जिन्स उनका होता है। इंफ्रा कंपनी है तो कुछ 8 से 10% का मार्जिन, तो अपने सब इंडस्ट्री के अपने अपने मार्जिन्स होते हैं। तो यहाँ पर अभी भी वो मार्जिन्स जो है एक कंसोलिडेटेड लेवल पर आना, मुझे लगता है फ्यूचर में हमको आपको और ज्यादा क्लैरिटी मिलेगी। प्रॉफिट्स के बारे में बात करें तो पिछले साल 61 करोड़ का प्रॉफिट था। quarter टू में प्रॉफिट देखेंगे तो 1.2 करोड़ का है, quarter वन में 3.5 करोड़ का, तो प्रॉफिट्स तो ये कर रही है। आ, बाकी तो बहुत सारी जो न्यू एज टेक कंपनीज अभी भी कैश बर्न ही कर रही है, प्रॉफिट्स अभी तक नहीं आए हैं, लेकिन यहाँ प्रॉफिट आ रहे हैं लगभग 4.7 करोड़ के प्रॉफिट्स ऑलरेडी quarter वन में और quarter टू में आ चुके हैं। यहाँ पर नायका में अगर हम बात करें, अगर क्या यहाँ पर सस्ता है क्या महंगा है, वो एक इंपॉर्टेंट चीज है। जैसे पी रेशियो quarter वन के रिजल्ट के हिसाब से लगभग ये बहुत बड़ा नंबर, लगभग चार हज़ार के पास, और वो रहेगा ही, क्योंकि पी रेशियो में प्राइस डिवाइड बाय अर्निंग होता है। तो प्राइस तो ठीक है, बढ़ बढ़ गया, दो हज़ार हो गया, लेकिन अर्निंग तो वही चार करोड़ के आसपास है, तो हो सकता है लॉस भी कर ले, तो पी रेशियो भी नेगेटिव हो जाए। लेकिन यहाँ पर एक ही है कि अगर कोई एक क्वार्टर में जबरदस्त प्रॉफिट्स आ जाते हैं तो फिर जो पी रेशियो है वो भी यहाँ पर कम हो सकता है। तो इसीलिए इन बिजनेसेस में इन सब रिस्क को बहुत समझना जरूरी है। डायनामिक नेचर है, यहाँ पर हम इंटरनेट कंपनीज पर बेट कर रहे हैं। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए बेट कर रहे हैं तो फिर मुझे लगता है क्वार्टर ऑन क्वार्टर यहाँ पर क्या हो रहा है वो देखना बहुत जरूरी है। इनफैक्ट न्यूज को भी देखना बहुत जरूरी है कि कंपनीज क्या कर रही है। ये लोग बहुत ही एग्रेसिव एक्सपेंशन कर रही है और आपको जो भी रिजल्ट्स है वो ऊपर नीचे वोलाटाइल होते नजर आएंगे। अब देखिए यहाँ पर रिटर्न ऑन इक्विटी को ही देखिए, 2020 में माइनस फाइव पॉइंट टू था, फिर देखिए एफ वाई ट्वेंटी वन में फिफ्टीन पॉइंट टू प्लस हो गया और यहाँ पर वन पॉइंट फाइव। तो अगर कोई ट्रेडिशनल कंपनी होती तो हम कहते हैं कि नहीं नहीं बिल्कुल इनकॉन्सिस्टेंट है, लेकिन इन बिजनेसेस में वो नेचर ऑफ बिजनेस ही है कि भाई इनकॉन्सिस्टेंसी स्टार्टिंग में रहेगी और एक लेवल के बाद कुछ स्टेबिलिटी आएगी या फिर स्टेबिलिटी बिल्कुल नहीं आएगी और बिजनेस फिर मार्केट से निकल जाएगा। तो इसीलिए यहाँ उन रिस्क को समझना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है। उम्मीद है दोस्तों आपको वैल्यू मिली होगी इस वीडियो से। कुछ भी आपके डाउट्स हो तो जरूर कमेंट सेक्शन में पूछिए। धन्यवाद आपके कीमती।